हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital. दोस्तों, आज एक खास दिन है। आज गुरुजी भुवनेश्वर, भुवनेश्वर से दिल्ली, दिल्ली से फिर नोएडा आए हैं मेरे पास। मेरा कोरोना ठीक होने के बाद ये पहला विजिट है बाबा का, जिनके दुआओं से, जिनके साधना से, जिनके अच्छे कर्म के कारण और उनका हेल्प के कारण आज मैं बैठा हूं और फिर मेरा काम मैं कर पा रहा हूं। इसलिए कहते हैं कि जीवन में अच्छा कर्म जरूर करो और गुरु को साथ लेके चलो, गुरु के ऊपर होने को कोशिश ना करो। जिसने भी गुरु के ऊपर होने को कोशिश किया है उसका डाउनफॉल हुआ है। याद रखिए इस बात को, उसका डाउनफॉल हुआ है। जितने लोग वर्ल्ड का आप देख लीजिए। इसलिए ये जो 29 साल या लगभग 30 साल का जो रिश्ता है, वो रिश्ता को बाबा ने बाखूबी निभाया। बाबा आए हैं इसलिए आज स्पेशल उनके लिए प्योर अनार का जूस बनाया हूं और लगभग 8-9 मीडियम साइज के अनार से 4 ग्लास आप देखिए प्योर जूस निकला है, लगभग 800 एम एल है। बाबा लगभग 80 साल के होने गए भी, और उनकी जो सेहत की राज है वो है अच्छा खान पीन और ayurveda के साथ अपने आप को जोड़ के रखना, साथ साथ रेगुलर 2 घंटा योगा करना। तो स्पेशली वो अनार का जूस दोस्तों हर रोज पीते हैं। अनार सेहत के लिए दोस्तों बहुत ही फायदेमंद है और इसमें antioxidant, vitamin C, anti inflammatory और एंटीवायरल जो गुण है, इससे हजारों तरह का बीमारी से हम दोस्तों बच सकते हैं। अनार में जो पोषक तत्व है ये हमको blood pressure से, डायबिटीज से, joint pain से, इवन अब कैंसर से भी दोस्तों बचाता है। इसलिए अनार के जूस में आप ब्लैक सॉल्ट डाल के अगर रोजाना एक गिलास डेढ़ गिलास पियोगे तो दोस्तों इसका बहुत लाभ होगा। खास करके जिन्हें कोलेस्ट्रॉल बहुत ज्यादा है और खास करके बुरा कोलेस्ट्रॉल यानी एलडीएल ज्यादा है, उनको रोजाना 2 ग्लास कम से कम अनार की जूस लेनी चाहिए। इससे उनका खून दोस्तों पतला होगा और नेचुरल तरीके से वो अपने हार्ट को हेल्दी रख पाएंगे। गठिया की बीमारी जिन्हें है उन्हें हर रोज ब्रेकफास्ट के बाद या फिर लंच के बाद एक गिलास अनार की जूस जरूर लेनी चाहिए। साथ साथ ये फर्टिलिटी बूस्टर भी है दोस्तों। यदि आप रोजाना अनार का जूस पियोगे तो इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स शरीर में तनाव को कम करेगा और आपकी फर्टिलिटी का क्षमता दोस्तों बढ़ाएगा। संक्रमण से दोस्तों बेटर लड़ पाओगे, पाचन तंत्र दोस्तों आपका मजबूत होगा। इसलिए गुरुजी हमेशा कहते हैं कि अनार का जूस या फिर अनार को चबा के कम से कम दो अनार चबा के खाओ या फिर दो अनार का जूस बना के पियो। ये चीज उन्होंने अपना जीवन भर अप्लाई किए हैं। तो ये बात मैं बीच में इसलिए आपको बताया कि आप भी इसको अप्लाई करें अपने जीवन में, जिसका लाभ दोस्तों होता रहे आपको। साथ साथ acupressure रोजाना करें। चलिए बाबा से थोड़ा गुफ्तगू करते हैं, उनसे बातें करते हैं, उनकी दुआओं में दोस्तों आप भी शामिल होइए और अपने आप को फिट रखने के साथ साथ आप मानसिक तनाव से भी दोस्तों बच सकते हो, यानी आपको मुक्ति मिलेगी। तो दोस्तों जो मेरी किताब है my health in my hand, वो किताब बाबा का मेरा बहुत मेहनत की है, दस साल के मेहनत में किताब बनाया है और वो किताब को बाबा अभी देख रहे हैं, नई एडिशन आया है अंग्रेजी किताब का, नई एडिशन यानी सेकंड एडिशन हमने अभी मार्केट में उतार रहे हैं। और उस किताब को बाबा बड़े देखो कितने प्यार से, कितने ढंग से और पूरे तन मन से देख रहे हैं। तो दोस्तों बाबा से थोड़ा बात कराता हूँ, कैसा लग रहा है उनको किताब, ये बारे में थोड़ा बाबा बताएंगे। और कुछ बोलिए
ये मेरा बड़ा आनंद का दिन है आज। Darbesh को मैंने देखा, इतना सीरियस था, मैंने बार बार उसको सहधर्मिणी को फ़ोन में बातचीत बार बार हुआ था।
तेज बोलिए।
मैंने कह दिया मैं गारंटी दे रहा हूँ कुछ होगा नहीं, तुम आनंद में रहो, स्ट्रेस मत लो, टेंशन मत लो, फैटिक हो जाएगा तो फिर और दिक्कत होगा। आनंद में बैठो, अल्लाह को और लॉर्ड लॉर्ड जगन्नाथ को और यीशु को, जितना बुद्ध को, जितना धर्म है, ये सब धर्म का जितना गुरु है, सबको नमन करके मांगो।
भगवान
हमारा परिवार को देखो, छोटा बच्चा है तुम्हारा, उसको देखो, उसको कुछ हुआ नहीं, <laughs> ऐसा हुआ।
बाबा, ये तीस साल के रिश्ते के बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
फिर
आपका मेरा एक लंबा सफर हमने तय किए।
<laughs> ये तो बहुत दिन का संबंध है। मैंने एक India में वो ज़माना में अस्सी में, अस्सी मसीहा में एक कॉलेज किया था। I am the founder father of Maharshi College of Natural Law at Bhubaneswar. अभी वो कॉलेज बहुत बड़ा हो गया, बहुत बड़ा बड़ा आदमी को पैदा किया। Darbesh एक आदमी है उससे। Darbesh ने इतना नाम कमाया वो समय पे भी, बड़ा सिंसियर था। दिल्ली आ गए, मैं उसको कहा जे दिल्ली में तुम्हारा एक मेडिकल बनाओ। उन्होंने जो वो टाइम में जो जवाब दिया था मुझे वो करके दिखाया। मैंने कहा वो कुछ नहीं, किताब निकालो, मेरा तो समय अभाव है। मैंने उसको गाइड किया फ़ोन पे <clears throat> और डिक्टेशन भी दिया।
और इतना सुंदर ढंग में किया वो किताब, इतना बड़ा बड़ा किताब सब किया।
ବହିଟା ଦେଖାନ୍ତୁ।
My health in my hand. If you know the art how to take care of your own health, your own health will take care of you. मैंने कहा था, इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस में कहा था, आप जब आपका स्वास्थ्य का देखभाल करेंगे, अपना स्वास्थ्य आपको देखेंगे। ये तो very science, very scientific approach towards life और very simple. If somebody is simple, he is honest, he is nearing to the God, he is so godly to his family and friends. I am boasting for him as the bona fide scholar and also bona fide, uh, <laughs> क्या मैं कहूँ उसके बारे में। सो, वो करके दिखाया। अभी मैंने उसको एडवाइस किया, तुम अपना गांव के पास और उधर जो नेचर है उसको लेकर के, उसका बहुत ज़मीन है, उसका फैमिली बड़ा ज़मींदार था, सो ये उसको सब लेकर के उधर एक बनाओ। मैंने कहा हेल्थ को, नेचुरल हेल्थ को ऊपर बनाओ, in accordance to the laws of nature. If you know how to tune your body and mind, you will be meeting that zero state of consciousness in your own mind. That's why आपने बच गए। मैंने कौन बचाने वाले, ऊपर ऊपर वाला बचा दिया, लॉर्ड जगन्नाथ बचा दिया। मैंने दूर से मंत्र को अप्लाई किया, इतना पावरफुल मंत्र है। मुझे मैं <laughs> मेरा गुरु ने भी दिया था पतंजलि योग सूत्र 51 फार्मूला को उन्होंने, I was initiated by my own guru, Maharshi Mahesh Yogi. Is a very learned scholar, a teacher who was teaching about natural law. Nature is also having his own law. So I did, I did my doctorate, uh, that is of, uh, on quantum physics. That is my guru also did. And, uh, the, my guru, and also through his blessing, they conferred me the award and doctorate. Again I did my D.Litt and on Queen University of Sierra Leone of South Africa. Again I did my Ph.D. Likewise, I have been completing all the left and right science and arts. So, यही जो शिक्षा का जो टीचिंग मुझे मिला था, मैं वही टीचिंग उसको दिया। ये अभी मुझे क्रश कर दिया।
नहीं नहीं।
क्या क्या <laughs> यही तो है आनंद। जो स्टूडेंट उसको गुरु को क्रश कर दे, देने के लिए एकदम इतना इरादा है, उसको तन मन देकर किया, इसीलिए हमारा गर्व है। And the contribution of his own wife सहधर्मिणी, बहुत कंट्रीब्यूशन। ऐसे मैं उसको प्रशंसा नहीं कर रहा हूँ, उसका जो तन मन देकर के सेवा किया, साधना करने से सिद्धि आए, आएगा। ये साधक है, वो अध्यवसाय करता है, उनका धर्म पत्नी जो धर्म का धर्म में है, ऐसे मिलेगा नहीं। गांव को जाने के लिए तुमने इच्छा करते हैं, जितना जल्दी जाओ, पिता माता को वही जमीन पर खड़ा होकर नमन कर दो। हाँ, अभी तो तुम्हारा पिता जिंदा नहीं है, जिंदा के टाइम में मैं देखा था कितना सेवा तुमने किया था। जो पिता माता को सेवा करते रहते हैं कुछ होगा नहीं उसको। Blessing of a father mother by the heavenly gay that we enjoin from here thy nature. In accordance to the laws of nature, you know how to tune your body and mind, everything will be perfect. He is now totally cured. But I warn him, uh, rest लेना पड़ेगा. Don't strain yourself. He is never after money. Money का धर्म डूबना। ऐसा काम करो, मनी आपका पीछे पीछे आएंगे। ऐसा हुआ इसके लाइफ में। जो सवाल तुमने पेश किया था वो जवाब सो गांव में बहुत आदर है तुम्हारा, मैं दिया था, तुम उसको करके दिखाया, अभी सब है ठीक नॉर्मल।
ये हिंदी वाली बाबा है।
हाँ, हिंदी में उसको महामहिम राज्यपाल ने उद्घाटन किया था, गवर्नर साहब ने किया था आपका
हाँ, ये गवर्नर साहब ने उद्घाटन किया और ये वाइस प्रेसिडेंट साहब उद्घाटन किए थे अंग्रेजी वाले।
ये इसको भाई साहब अंग्रेजी में। सो
और ये लोकसभा के लाइब्रेरी में भी मिसेस महाजन 2017 में जगह दिए हैं, जब हमने उनके पास गए थे।
हाँ हाँ गए थे, हाँ हाँ तो लाइब्रेरी में है, और एक भेज दो, एक है और दो लाइब्रेरी भेज दो, दे देंगे।
आपका मेरा हाँ दे देंगे, दे देंगे।
गुड,
ये किताब अभी बाबा जितने लोग ऑनलाइन अमेज़न पे लेते हैं वो लोग इसको लेके अप्लाई करके अपने जीवन में उन्हें लाभ हो रहा है, वो व्हाट्सएप में मुझे मैसेज भी डालते हैं।
तो बड़ा काम किया मैंने, यही तो है हमारा गर्व। और क्या, I am boasting for you, for your eternal knowledge and for your help to others. That's why you are being saved by that Almighty that you don't see. Religion, what I mean, realize you within. You have today realized. That's why the God could save you.
सही बात है बाबा।
God is with you.
या
That is the God. यह बहुत दिन तो मैं पॉलिटिक्स में था, मैंने कहा politics is originated for me out of
आप कितने बार सांसद रहे बाबा? कितने बार सांसद रहे?
मैं लगातार पांच बार संसद, चार बार एमएलए, एक बार मंत्री था। I was the cabinet colleague of Biju Patnaik. I am the founder member of this party and presently I am the senior vice president. My president is Naveen Patnaik, the chief minister. I am next to him as according to party protocol. But I इसमें हॉबी मैं सब जगह से कहते हैं घूम घूम करके, वो सब करते हैं, वो सब करते हैं, मैं कुछ किया नहीं, ऐसा मेरा हॉबी है कहना। सो इसीलिए कहता हूँ मैं कुछ किया नहीं, गॉड ने किया। दैट एब्सोल्यूट स्टेट को तुमने कंकर कर दिया माइंड पे, इसीलिए from that power you have received from thy almighty which you don't see in the common eye, but you have realized. I am grateful.
प्रधानमंत्री का जो स्वच्छ भारत अभियान है, इस पे तो आपने भी काफ़ी मुझे इंस्पायर किए हैं, मैंने उस पर काम भी किया हूँ।
<laughs> हाँ, स्वास्थ्य के लिए और भी काम करना पड़ेगा, स्वच्छ भारत अभियान में और भी हम काम करेंगे, करते रहेंगे।
स्वच्छ भारत अभियान में।
जो स्वास्थ्य को, अपना स्वास्थ्य को नज़र देंगे, सो ऑटोमेटिक दूसरा आदमी लोग ने उसको भी प्रेम करेंगे। सब मिल कर के हटाना जितना दुर्भावना जितना पैदा होता है रोग हरदम, उसको भी आदमी को बचाना, इंसान को बचाना, रक्षा करना हमारा धर्म है। अपने वो धर्म को सुरक्षित किया, इसीलिए तुमको धन्यवाद दे रहा हूँ।
तो ये था एक स्पेशल वीडियो दोस्तों, आप इसको देखो, समझो, तभी जीवन में हम बीमारी से दोस्तों दूर रह सकते हैं। और अपने आप को क्लीन करना, अंदर के अंतरात्मा को जगाना और कर्म पे ध्यान देना, और जो भी जिस धर्म में भी है, मजहब में भी है, वो अपना काम भी करता रहे, साथ-साथ दूसरे को भी प्रेम करता रहे। यही मैसेज के साथ इस वीडियो को दोस्तों हम समाप्त करते हैं। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।